अस्सलाम वालेकुम। बस इस वीडियो के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग बेसिक्स को नहीं सीखते, जिसकी वजह से बड़े-बड़े डेटा एनालिस्ट के सामने उनकी ज़ुबान बंद हो जाती है जब उनसे कोई क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज हम तीन बेसिक चीज़ें देखने वाले हैं कि mean, standard deviation and standard error को कैसे कैलकुलेट करना है। है बहुत आसान, लेकिन इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल, ये मेरे पास एक हाइट का कॉलम है, यहाँ पे कोई भी डेटा हो सकता है। फॉर एग्जांपल, मैंने कहा कि पूरी क्लास में, क्लास के अंदर मैंने कुछ बच्चों की हाइट ली, ठीक है। कुछ बच्चों की हाइट से मुराद क्या है कि कितने बच्चे हैं, उसके पहले मैं काउंट करूँगा ये कितने हैं रोज़ सारी, मतलब रेप्लिकेट्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस लोग हैं, ठीक है, जिनकी मैंने हाइट ली। अब होता ये है कि अगर मैं ये सैंपल लेता हूँ पूरी क्लास का और उसका मीन लेता हूँ, यहाँ पे इसको मैं लिखूँगा एवरेज, ये पूरी एरे सेलेक्ट करूँगा, ब्रैकेट बंद करूँगा, एंटर करूँगा। तो इसका मतलब ये है कि पूरी क्लास के अंदर 1.691 की एवरेज हाइट है मीटर्स के अंदर, ठीक है। और अगर मैं Standard Deviation लूँगा इसका, तो मैं एस टी डी ई वी और ये वाला जो इस तरीके से इसको टैब दबा के ये वाली एरे को मैं सेलेक्ट करता हूँ और इस तरीके से मेरे पास Standard Deviation आ जाती है, ठीक है। लेकिन आप देखें कि 1.691 मीन है मेरे मुताबिक, मैंने जो सैंपल लिया 10 बच्चों का, लेकिन मेरी क्लास 50 की है, तो मैं सैंपल को क्रॉसपॉन्ड करने लगा हूँ कि 50 बंदों की एवरेज हाइट कितनी है। तो मैंने 10 का सैंपल लेके कहा कि 1.691 हो सकती है, लेकिन उसमें स्टैंडर्ड डेविएट कर रहा है 1.12 का, 0.12 मीटर उसमें चांसेस हैं। अब इसमें एरर के अंदर इसको कैसे कैलकुलेट करना है, we will use standard deviation divided by square root of these values जो 10 हैं हमारे पास, square root of number of observations. तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से कर लिया। अब बहुत सारे लोग इसको ऐसे भी कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि ये जो नंबर है, अगर मैंने देखना कि कितने नंबर हैं तो मैं काउंट फंक्शन यूज़ करूँगा। कैसे? इक्वल टू काउंट, काउंट करने के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक के सारे काउंट कर लिए, तो ये मेरे पास 10 आ गया। तो हम इसको Standard Error के अंदर भी लगा सकते हैं जब हमारे पास बड़ा डेटा हो। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ standard deviation divided by square root S Q R T into count. Count का फंक्शन लगाने के बाद यहाँ से इसको एरे को सिलेक्ट करना है, वो खुद ही काउंट कर लेगा कितने सेल है, और एंटर कर देना है। चीज़ सेम है, लेकिन थोड़ा सा एफिशिएंट वे है किसी चीज़ को परफॉर्म करने का, बजाय इसके कि आप एक एक करके गिने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ऐसे, ठीक है। तो ये मीन हमारे पास आ गया, Standard Deviation भी आ गया। अब अगर आपके पास मीन है ऑलरेडी, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इक्वल टू लगाता हूँ, एवरेज लिखता हूँ और मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो ये मेरे पास मीन आ गया, ठीक है। लेकिन अगर अब मैंने Standard Deviation करनी है ना, तो मैं क्या करूँगा, इनको लॉक करूँगा। एफ फोर दबा के ये सेल लॉक हो गया और एफ फोर दबा के ये वाला सेल भी मैंने लॉक करके एंटर कर लिया।
अब आप देखिएगा अगर मैं इसको राइट लेके जाता हूँ तब भी यही वैल्यू है, अगर मैं इसको डाउनवर्ड नीचे को लेके आता हूँ तब भी यही वैल्यू है, क्योंकि जो मैंने सेल लॉक किए हैं ना वो वहीं पे रहेंगे। ऑन दी अदर हैंड अगर मैं इसको लेके जाता हूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं लॉक नहीं करता सेल, मैं एफ फोर दबा के अनलॉक कर लेता हूँ दोनों को, और आप देखिएगा क्या होता है। ये वही सेल है, लेकिन जब इसको मैं डाउनवर्ड लेके आता हूँ तो आप चेक कीजिएगा यहाँ पे एरे ये वाली सिलेक्ट हुई है और इसके अंदर एक सेल नीचे आ गया, फार्मूला वो नीचे को आ गया। तो आपने क्या करना है, अक्सर जब मीन मीडियन मॉड या इस तरह की जो भी आपने एग्जांपल्स लेनी है, आप क्या करेंगे, मीन का फार्मूला लगाएंगे, सेल को लॉक कर लेंगे, उसको नीचे को ले आए। यहाँ पे सिर्फ आपने Standard Deviation लिखना है, एस टी डी ई वी, सिर्फ ये लिखना है, बाकी आपका काम हुआ पड़ा है। एंटर करें, आपका ये Standard Deviation आ गया, ठीक है। Standard Error कैसे लगानी है, काउंट का फार्मूला यूज़ करके। सो, तो इस तरह एफिशिएंट काम हो जाता है। क्यों एफिशिएंट हो जाता है, अब मैं आपको एक मिसाल और देता हूँ। हमने हाइट ली यहाँ पे, इसको मैंने यहाँ पे लिख लिया। इसी तरीके से मैं यहाँ पे वेट लेता हूँ, ठीक है। वेट को मैं रैंडमली कहता हूँ कि हाइट के साथ मल्टीप्लाइड बाय 1.5 कर दो, नहीं मल्टीप्लाइड बाय 30.5 कर दो, जस्ट एन आइडिया, ठीक है। तो ये मैंने ड्रैग किया, ये मेरे पास वेट आ गया किलोग्राम के अंदर। एक मैंने कॉलम बना लिया। अब आप देखें कि जब मैंने एक कॉलम को यहाँ पे फार्मूला लगाना है तो ऑटोमेटिकली दूसरे पे कैसे लगना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ मीन और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एस डी, यहाँ पे लिखता हूँ एस सी। अब मैंने एक कॉलम पे फार्मूला लगाना है, दूसरे पे खुद ही लग जाना है। ये मैंने सेलेक्ट किया, एवरेज नहीं, average A V E R A G E average, ये इसको मैंने किया इस तरीके से। अब मैंने इसको लॉक नहीं करना, मैं यहाँ पे अब एस डी का फार्मूला दोबारा से लगाऊंगा ताकि मेरे पास ये यहाँ से इतनी वैल्यूज़ आ जाएं। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ Standard Deviation divided by S Q R T, ठीक है, काउंट, काउंट के बाद ये वाला इनकी तादाद, ठीक है। अब मैंने मीन और ये जो फॉर्मूले हैं ये मैंने यहाँ पे लगा दिए, ठीक है। अब मैं इन तीनों को ड्रैग करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली दूसरी रो पे लग जाने हैं, जस्ट दूसरे कॉलम पे लग जाने हैं। जस्ट इमेजिन आप लोगों के पास जितना डेटा है यहाँ पे, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा ये कर लेता हूँ। आप लोगों के पास जितना डेटा है, अब इसकी बजाय आप इन्हीं कॉलम्स को या और कॉलम्स को ले आते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से कोरिलेशन वाली जो हमारी वीडियो थी वहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। आप ये देखें, इसको ऐसे ड्रैग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली फार्मूला उस कॉलम पे लगी जा रहा है। तो इस तरह आपके पास जितने मर्जी कॉलम हो आप उनका मीन Standard Deviation और Standard Error निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इनको अच्छे तरीके से प्लॉट भी कर सकते हैं। टेक केयर जी, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। See you in the next video. अल्लाह हाफिज़।